बाई और बेनों मैं सच बोलता हूँ और मेरी बात आप अच्छी तरह सुन लो अगर हिंदुस्तान में मैच फिक्सिंग का चुनाओ बीजेपी जीते और उसके बाद सविधान को उन्होंने बदला तो इस पूरे देश में आग लगने जा रही है ये चुनाओ ये चुनाओ वोट वाला चुनाओ नहीं है ये चुनाओ हिंदुस्तान को बचाने वाला चुनाओ है 22 लोग है जितना धन उतने उनके हाथ में है उतना ही धन 70 करोर लोगों के हाथ में है ये सन्विधान को क्यों मिटाना चाहते हैं क्योंकि आपका धन जो है आपसे चीनना चाहते हैं मैंने जाती चंगड़ना की बात की किसानों के MSP के बात की युवाओं को रोजगार देने की बात की ये ही देश के सामने सबसे बड़े मुद्दे है मगर एक बात याद रखिए अगर आप लोगों ने पूरे दम से वोट नहीं दिया तो इनकी मैच फिक्सिंग काम्याब हो जाएगी यह भूलिये मत और जिस दिन मैच फिक्सिंग काम्याब हो गई उस दिन आपका समविधान हमारा समविधान खतम हो जाएगा जिस दिन समविधान खतम हो गया उस दिन हिंदुस्तान के दिल पर एक बहुत बड़ी चोट लगेगी तो यह जो चुनाओ है यह चुनाओ कोई मामुली चुनाओ नहीं है यह चुनाओ हिंदुस्तान को बचाने का समविधान को बचाने का और जो गरीबों का हक है किसानों का हक है पिछड़े वर्गों का दलतों का आदिवासियों का गरीब जेनरल कास के लोगों का हक है उसको बचाने का हक है उसको बचाने का चुनाओ है यह बात अब याद रखिए क्योंकि अगर यह चुनाओ जहां मैच फिक्सिंग की जा रही है वो पूरे देश को दिख रहा है बीजेपी के लोग कह रहे है कल मेंसे व्यक्ति मिलने आया मुझे कहता है मैं ट्रेन से आया मेरे साथ बीजेपी के कार्यकरता बैठे थे उन्होंने कहा कि कुछ ना कुछ गड़बड है यह सचाई है एलेक्शन कमिशन के लोगों को नरेंद्र मोदी जी ने बठाया दो नेताओं को दो चीफ मिनिस्टरों को जेल में डाला चुनाओ से कुछ ही महीने पहले अगर डालना था तो छे महीने बाद डाल देते छे महीने पहले डाल देते नई चुनाओ से दो तीन महीने पहले दो चीफ मिनिस्टर को डालना था आपने हमारे बैंक अकाउंट बंद किये बैंक अकाउंट बंद करने थे छे महीने पहले करते एक साल पहले करते छे महीने बाद करते कोई फरक नहीं पड़ता आप चाहते हो कि विपक्ष चुनाओं ना लड़ पाए और इसलिए आपने कॉंग्रेस पार्टी के बैंक अकाउंट रद किये आपने एलेक्शन कमिशन में अपने लोग बठाए आप जुडिशिरी पे दबाब डाल रहे हो क्योंकि आप चाहते हो कि मैच फिक्स हो समविधान रद किया जाए और आप सत्ता में रहो मगर भाईयों बेनों मैं सच बोलता हूँ और मेरी बात आप अच्छी तरह सुन लो अगर हिंदुस्तान में मैच फिक्सिंग का चुनाओ बीजेपी जीते और उसके बाद समविधान को उन्होंने बदला तो इस पूरे देश में आग लगने जा रही है जो मैंने का याद रखो ये देश नहीं बचेगा ये चुनाओ ये चुनाओ वोट वाला चुनाओ नहीं है ये चुनाओ हिंदुस्तान को बचाने वाला चुनाओ है समविधान की रक्षवाला चुनाओ है कर दो कर दो कर दो